नमस्काल दोस्तो मैं अर्चना आप सभी लोगों का बहुत बहुत सा आगर करती हूँ दोस्तो आपके अपने चैनल अर्चना फैशन ब्लॉग में तो दोस्तो आज का जो मेरा वीडियो है वो है बालो से रिलेटिड बहुत से लोग हैं जिनको सही तरीका बालों में मेदी हो और आपके लिए अच्छा सावित हो तो यहां पर देखेंगा मैंने अभी अपने बालों में लगाया हुआ है अभी जश्ट बॉस्ट किया है तो आपको कहीं से भी मेरे बाल अभी ड्राइ नहीं दिख रहे हैं तो इसका सही तरीका क्या है जिससे आपके जो बाल है एक एक जो है गिरे बाल हो गए हैं वो कबर भी हो ग्रोथ भी वड़े और सॉप्ट एंड शाइनी भी हो तो चलिए आप लोगों के शासियत करते हैं कि कैसे मेरे को बनाए जो आपके बाल भी इस तरीके से ड्राय ना हो और सारे वाल आपके जो भी हैं वाइट हो रहे हैं थोड़ा सा तो वो भी कबर हो जाएं तो चलिए चलते हैं क्या-दी बनाने के लिए दोस्तों मैंने यहां पे लिया है नेहा का हर्बल पाउडर जिसमें है अलोबीरे हवीकस एंड ग्रीन टीह यह मैंने मॉर्केस की आ है कहली है है is 58 लोह की कड़ाई मेंद्व दोस्तों तो लोहे में बोलते हैं आइरन होता है जो हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा है इसी में बनाएंगे आप लोगों के पास है तो एच्छी बात है नहीं तो Hog उगल को कहूंगी एक छोटी जी लोई की कड़ाई ले ले इसमें मैं इसारी जड़नेे एक छोटा गलास पानी डाला है और इसके बाद इसमें मैं डालूंगी तीन चंब स्टेमियों का आम्ला पाउडर तो इसमें मैंने डाल दिया है, गेस को मैंने च्छा अक्षा है, इसको धीरे आड़ कर दिया है कौफी पाउडर ये देखें वो भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब कर देंगे हम अपनी गैस को बंद और इसको रख देंगे थोड़ी दिर रेश्ट होने के लिए जिससे ये ठंडा हो जाए उसके बाद दोस्तों मैं इसमें मेहदी आड़ कर पहले हम इसको अच्छे से मिक्स करके और ये देखें हमारा पेश्ट बन गया है यहां पे हमें इसको ज्यादा गीला नहीं करना है और यह मैंने पेश्ट बना के रात को रख दिया था क्योंकि मैं मॉर्णिंग में इसको यूज करने वाली हूं तो दोस्तों देखेंगा य जो कि हमारे बालों में लाएगा शाइन हमारे बालों को जो ग्रोथ है उसको बढ़ाएगा सॉप्ट बनाएगा और एक से पॉंच मच मैंने इसमें नारियल का तेल भी एड़ किया है दोस्तों तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा जो यह पेश्ट है बालों मे लगने के लिए एकदम रेडी है तो चलिए अभी मैं इसको लगाऊंगी कैसे लगाना है वो भी आप लोगों के शाथ शेयर करूंगी तो फ्रेंड्स यहां पे हमारा पेस्ट बन के रेडी हो गया है लगाने के लिए इस पेस्ट को हमें ज्यादा पतला नहीं करना है बढ़ना बालों में बहने लगता है और यहां पे मैंने अपने बालों को बाश भी किया है आप भी मेहदी लगाने से पहले बालों को बाश क तो दोस्तों इस तरीके से आप मेंधी का पेश्ट बनाएंगे तो आपके बालों की ग्रोध बढ़ने वाली है, सॉप्ट साइनी होने वाले हैं, आपके बालों में जो होता है, आमला हमारे लिए कितना अच्छा होता है, इसमें होता है विटामीन C, और जो हमारे बालों को श काफी दिनों से उच करते हैं, बहुत ही नेच्रल है, केमिकल फ्री है, आप लोग भी पर्चिश करना चाहते हैं, तो लिंक दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और अच्छे रिचल्ट के लिए आप इसको मॉर्णिंग में खाली पेट गुनगुने पानी के साथ कॉन्जि दोस्तों, तो मैं यहां पर कैमरे में इतना साही से नहीं हो पा रहा था, तो मैं ड्रेसिंग टेबल की तरफ मूँ करके बैट गही हूं, उधर से मैं अपने बालों को अच्छे से कवर करूंगी पूरी तरीके से, आप लोगों को दोस्तों यह मेरा वीडियो कैसा लग रहा है, थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर करना, अपना भरवर के प्यार देना मेरी वीडियो को, एंड हैल्पूल लगे तो अपनी फैमिली फ्रेंट्स में शेयर भी कीजेगा, और देखे क्या, यहां पर हमारे अच्छे से पूरा कवर कर लिया है, मैं इस मेदी को चार से पांच घंटे लगाएं, दोस्तों अपने बालों में जिससे अच्छे रिजल्ट के लिए, तो हमारे बालों में जो कलर है अच्छ से आ जाए, और देखे, यहां पर मैंने थोड़ा सा घर का काम किया, उसके बाद यहां पर मैंने अपने बालों को करना है, दोस्तों यह देखे, यहां पर मेरे बाल कितने अच्छे हो गएं, कोई भी ड्राइनेस आपको मेरे बालों में नहीं देखेगी, और इस तरीके से लगाएंगे, तो आपके बाल भी ऐसे ही सॉट, साइनी, स्मूध बनने वाले हैं, बालों